रोहित शर्मा जिस खिलाड़ी का चेहरा तक नहीं देखना पसंद करते, वही खिलाड़ी किंग खान की शरण में आते ही रच रहा इतिहास। जिस खिलाड़ी को टीम इंडिया से दूध से मक्खी की तरह बाहर फेंका गया, जिस खिलाड़ी के मां बहनों को पूरे सोशल मीडिया पर गंदी गंदी गालियाँ दी गई, अब उसी खिलाड़ी को T20 वर्ल्ड कप की टीम में जगह दिलाने के लिए उठ रही मांग। शाहरुख खान के इस लाडले ने ले लिया रोहित शर्मा से सालों पुराना बदला, पांड्या का भी तोड़ दिया स्टंप, रिंकू ने भी इस खिलाड़ी के लिए उठाई आवाज़। दोस्तों, बड़े संयोग की बात है कि जिन जिन खिलाड़ियों का T20 वर्ल्ड कप की टीम में सिलेक्शन किया गया है, यह सभी खिलाड़ी अचानक से परफॉर्मेंस देना ही बंद कर दिए हैं। जब से इन खिलाड़ियों को T20 वर्ल्ड कप की टीम में नहीं चुना गया था, तब तो यह खिलाड़ी आईपीएल 2024 में काफ़ी तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे, गेंदबाज हर मैच पर विकेट लेते हुए दिखाई दे रहे थे। मगर दोस्तों, जैसे ही युजवेंद्र चहल जैसे गेंदबाज का T20 वर्ल्ड कप की टीम में चयन होता है, ठीक उसके बाद ही युजवेंद्र चहल एक विकेट लेने के लिए तरस जाते हैं। युजवेंद्र चहल की हर एक मैच में जोरदार तरीके से पिटाई हो रही है। तो वहीं दूसरी तरफ धोनी के चहेते माने जाने वाले शिवम दुबे के बल्ले में भी अचानक से जंग लग गया है। दोस्तों, जब तक शिवम दुबे का T20 वर्ल्ड कप की टीम में सिलेक्शन नहीं किया गया था, तब तक तो शिवम दुबे आईपीएल में काफ़ी ज़्यादा तूफानी अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए नजर आ रहे थे। हर एक मैच में सीएसके को अकेले दम पर मैच जिता रहे थे और हर दूसरी तीसरी गेंद पर लंबे लंबे छक्के लगाते हुए दिखाई दे रहे थे। मगर मगर जब से शिवम दुबे का T20 वर्ल्ड कप की टीम में सिलेक्शन किया गया है, तभी से शिवम दुबे के बल्ले से रनों की बारिश होना बंद हो गया है। मयंक यादव, भुवनेश्वर कुमार, नटराजन, मुकेश कुमार, आशुतोष शर्मा, शशांक सिंह, अभिषेक शर्मा जैसे युवा बल्लेबाज आईपीएल 2024 में इतना ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस करने के बावजूद भी T20 वर्ल्ड कप की टीम में जगह नहीं बना पाए। तो वहीं दूसरी तरफ जिन जिन खिलाड़ियों को T20 वर्ल्ड कप की टीम में चुना गया है, वह सभी खिलाड़ी आईपीएल 2024 में काफ़ी खराब परफॉर्मेंस देते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों, किंग खान के एक लाडले ने भी आईपीएल 2024 में अपनी परफॉर्मेंस से सभी का दिल जीतने में कामयाब हो पाया है। यह खिलाड़ी कभी दोस्तों टीम इंडिया से दूध से मक्खी की तरह बाहर फेंक दिया गया था, बीसीसीआई वाले इस खिलाड़ी से नफरत किया करते थे। तो वहीं पर रोहित शर्मा इस खिलाड़ी का चेहरा तक नहीं देखना पसंद करते थे। रोहित शर्मा इस खिलाड़ी से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते थे। मगर दोस्तों, इस खिलाड़ी ने शानदार वापसी करते हुए केकेआर के शाहरुख खान ने जब से इस खिलाड़ी का हाथ थामा है, तभी से यह खिलाड़ी अपनी शानदार स्पिन गेंदबाजी से विरोधी टीमों के बल्लेबाजों को नचा रहा है। यह खिलाड़ी अकेले दम पर केकेआर को प्लेऑफ में भी पहुंचा चुका है। दोस्तों, आप लोग इस खिलाड़ी का नाम जानेंगे तो दंग रह जाएंगे। अभी कुछ दिन पहले ही केकेआर और मुंबई इंडियंस के बीच खेले गए एक महामुकाबले में शाहरुख खान के इस लाडले ने T20 वर्ल्ड कप की टीम में होने वाले कप्तान रोहित शर्मा और T20 वर्ल्ड कप की टीम के वाइस कप्तान हार्दिक पांड्या को बुरी तरह से धूल चटा दिया था। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं वरुण चक्रवर्ती की। वही वरुण चक्रवर्ती जिन्होंने आईपीएल 2021 में भी केकेआर के लिए शानदार गेंदबाजी करते हुए अकेले दम पर केकेआर को फाइनल तक पहुंचाया था। हालांकि फाइनल के मुकाबले में केकेआर की टीम को सीएसके के हाथों शर्मनाक हार का सामना करना पड़ा था, मगर वरुण चक्रवर्ती की शानदार गेंदबाजी से प्रभावित होकर बीसीसीआई वालों ने वरुण चक्रवर्ती को 2021 के वर्ल्ड कप में शामिल कर लिया था। हालाँकि 2021 के T20 वर्ल्ड कप में वरुण चक्रवर्ती का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा घटिया रहा था, जिसके बाद वरुण चक्रवर्ती को टीम इंडिया से बाहर कर दिया गया था और अब तक वरुण चक्रवर्ती टीम इंडिया में वापसी नहीं कर पाया है। तभी से यह कहा जा रहा था कि रोहित शर्मा वरुण चक्रवर्ती का चेहरा तक नहीं देखना पसंद करते और बीसीसीआई वाले अब गलती से भी वरुण चक्रवर्ती को टीम इंडिया के प्लेइंग इलेवन में मौका नहीं देंगे। और केकेआर वर्सेस मुंबई के महामुकाबले में वरुण चक्रवर्ती ने रोहित शर्मा को आउट कर दिया था। उसके बाद हार्दिक पांड्या को भी क्लीन बोल्ड कर दिया है। जिस तरह से वरुण चक्रवर्ती आईपीएल 2024 में काफ़ी शानदार किफ़ायती गेंदबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं और काफ़ी कम रन भी खर्च कर रहे हैं और विकेट भी चटका रहे हैं, उसके मद्देनजर रखते हुए सभी लोगों का यह कहना है कि T20 वर्ल्ड कप की टीम में यूजी चहल के स्थान पर तो वरुण चक्रवर्ती को ही मौका देना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब से यूजी चहल को T20 वर्ल्ड कप की टीम में चुना गया है तभी से यूजी चहल का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा घटिया है। खैर दोस्तों, आप सभी लोगों को क्या लगता है, क्या 25 मई तक बीसीसीआई वाले वरुण चक्रवर्ती को T20 वर्ल्ड कप के स्क्वाड में शामिल कर लेंगे?